हेलो दोस्तों, मैं मानव और Manav's Knowledge में आपका फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कल हमने instagram पर एक photo अपलोड किया था जिसकी मदद से हमको बहुत सारी एंगेजमेंट मिली थी और कई सारे रिप्लाईज भी आए थे कि आप इस photo का photo editing रिलीव करो। तो यहाँ पर मैं इस वीडियो में यही सिखाने वाला हूँ कि इस photo को मैंने कैसे एडिट किया है, कैसे कलर ग्रेडिंग किया है। यहाँ आपको इस photo में जो जो मैंने किया है वो सब मैं आपको A to Z सबको सिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखते रहिए और अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करना, क्योंकि यहाँ पर मैं क्लोन इफेक्ट बताने वाला हूँ, कलर ग्रेडिंग बताने वाला हूँ, स्किन रिटच बताने वाला हूँ और लेंस फ्लेयर भी बताने वाला हूँ। तो आपको इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम जो दो photo पर वर्क करने वाले हैं वो हमने यहाँ पर photoshop में ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने photoshop में दोनों photo ओपन कर लिया है। अब यहाँ पर मैं इस photo को कैसे एडिट करना है और उससे पहले हमने कैसे इसे शूट किया है वो मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ। यहाँ पर ये जो दोनों photo है वो हमने एक ही दिन को एक ही समय को एक साथ शूट किया था। मतलब कि यहाँ पर जब मैं पोज 1 कर रहा था, मतलब कि ये मेरा पोज 1 है और यहाँ पर ये पोज 2 है। तो यहाँ पर पोज 1 को क्लिक करने के बाद मैंने डायरेक्ट पोज 2 ले लिया था। मतलब कि उसकी जो लाइटिंग इफेक्ट है वो सब सेम टू सेम होनी चाहिए हमारे दोनों photo की, तभी आपको photo में थोड़ा इफेक्ट लगेगा। तो यहाँ पर जो ये हमारा photo 1 है उसको मैं photo 2 पर ओवरलैप करने वाला हूँ। तो यहाँ पर photo 1 का हम पहले एक डुप्लीकेट लेयर बना लेते हैं और photo 2 का भी हम पहले एक डुप्लीकेट लेयर बना लेते हैं। डुप्लीकेट लेयर बनाने के लिए आपको Ctrl J करना होगा कीबोर्ड पर, तो आपका लेयर डुप्लीकेट हो जाएगा। हमेशा आपको photoshop में याद रखना है कि आप photoshop में अपने photo पर कोई भी वर्क करो तो उसमें आपको डुप्लीकेट लेयर पर ही वर्क करना है। अगर ओरिजिनल photo पर वर्क करोगे तो वो खराब हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा ये photo 1 है उसको मैं ड्रैग कर कर यहाँ पर photo 2 पर ओवरलैप करूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो हमारा एक photo का कंपोजिशन है वो यहाँ पर उसमें ही हमारे दो photo आ गए हैं। यहाँ पर मैं इसकी एक आई बंद कर रहा हूँ। अगर यहाँ पर मैं इसकी एक आई हाइड करता हूँ तो आपको हमारा दूसरा photo दिख जाएगा। अब यहाँ पर हमको मास्किंग करना है। मास्किंग मतलब कि हमारा ये जो photo 1 है उसमें हमको ये पार्ट सबसे काम का है, मतलब कि जो हमारा मॉडल है वो हमको यहाँ पर सबसे काम का है। ये सब पार्ट हमको नहीं चाहिए इस photo में। तो यहाँ पर हम ये सब डिलीट कर देंगे तो यहाँ पर ये जो पीछे वाला मॉडल है वो ऑटोमेटिक दिखने लग जाएगा। तो उसको मास्किंग कहते हैं। तो यहाँ पर मास्किंग करने के लिए यहाँ पर आपको सबसे नीचे चले जाना है। यहाँ पर आपको एक रेक्टेंगल दिखेगा तो उसको क्लिक कर देना है। और यहाँ पर अब हमको मास्किंग के लिए ब्रश का यूज करना होगा। तो ब्रश हमको यहाँ पर टूल बार में से ले लेना है और यहाँ पर उसको राइट क्लिक करके उसकी साइज और हार्डनेस आप सेट कर सकते हो। अगर आप उसको शॉर्टकट से करना चाहो तो यहाँ पर आप हमारा जो कीबोर्ड में बिग ब्रैकेट होता है वो आप यूज कर सकते हो। आपको मास्किंग में एक चीज याद रखनी है कि यहाँ पर हमेशा सभी लोग ब्लैक एंड व्हाइट कलर he use करता है। तो यहाँ पर हमारा जो ये पूरा कैनवास है मास्किंग का वो यहाँ पर व्हाइट कलर का है, आप देख पा रहे होगे। तो हमको यहाँ पर ब्रशिंग करने के लिए हमको यहाँ पर ब्लैक कलर यूज करना है। तो ब्लैक कलर हम यहाँ से सिलेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर हमारा ऑलरेडी व्हाइट कलर सिलेक्ट है तो यहाँ पर हमको ब्लैक कलर सिलेक्ट कर देना है।
और यहाँ पर हम मास्किंग को शुरू कर देते हैं। यहाँ पर आपको थोड़ा अच्छे तरीके से करना होगा ताकि आपके photo को थोड़ी अच्छी इफेक्ट मिल पाए। तो दोस्तों अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमारे जो photo में है वो डबल रोल का इफेक्ट दिख रहा है। अब यहाँ पर हमको स्काई रिप्लेसमेंट और यहाँ पर आपको कलर ग्रेडिंग भी बाकी है और यहाँ पर स्क्रीन रिटच बाकी है और लेंस ब्लर बाकी है। यहाँ पर हमारा एक स्टेप कंप्लीट हो चुका है। जो हमारा जो photo है वो दोनों को मर्ज करने का और डबल रोल करने का वो स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो अब यहाँ पर इस photo को हम एक लेयर बना देते हैं पूरा कंबाइन कर कर। तो उसके लिए अल्टर कंट्रोल शिफ्ट ई दबाना होगा। तो यहाँ पर आपका जो एक है वो नया लेयर बन जाएगा। वो सभी लेयर को कंबाइन कर कर एक मिक्स लेयर बन गया है। तो अब यहाँ पर हम इसमें स्काई रिप्लेसमेंट देखेंगे, मतलब कि यहाँ पर ये जो पूरा पीछे स्काई है वो रिप्लेस कैसे करता है। यहाँ पर ये हमारा स्काई है जो वो बहुत सिंपल है और एक ही कलर में है। तो यहाँ पर थोड़ा सा हमको अच्छा स्काई चाहिए और उसका रिप्लेसमेंट कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए आपको photoshop में यहाँ पर आपका जो 2020 न्यू लेटेस्ट वर्जन है वो आपको चाहिए होगा, वरना तो आप मैन्युअली भी कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको, मेरे पास 2020 है इसलिए यहाँ पर मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ। तो इसमें आपको यहाँ पर एडिट में जाकर एक स्काई रिप्लेसमेंट का आपको ऑप्शन दिख ही जाएगा, जो यहाँ पर हमारे photoshop के अपडेट में वो आ गया है। तो यहाँ पर स्काई रिप्लेसमेंट में जाकर यहाँ पर ये पीसी थोड़ा लोड लेगा। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो है ऑटोमेटिक कई सारे स्काई हमको यहाँ पर दिख जाता है। यहाँ पर हम कोई भी स्काई चूज कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर ये किया है। यहाँ पर मैं एक दूसरा स्काई भी आपको चूज कर कर बताता हूँ कि किस तरह से वर्क करता है। ठीक उसी तरीके से आपको यहाँ पर एक के बाद एक स्काई चेक करने है। आपके photo में कौन सा स्काई अच्छा लग रहा है वो आपको एक के बाद एक चेक करना है। तो यहाँ पर मैं एकदम सिंपल स्काई ले लेता हूँ जो हमारे photo के लिए बहुत अच्छा होगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा स्काई रिप्लेसमेंट भी हो गया है। फिर से हम एक बार इस सारे लेयर को कंबाइन कर लेते हैं। अब यहाँ पर हमको स्किन रिटच सीखना है। स्किन रिटच सीखने के लिए हमको यहाँ मैंने आगे भी एक वीडियो बनाया है, अगर आपने वो नहीं देखा तो यहाँ पर आपको लिंक ब्लिंक कर ही रही होगी, वहां से जाकर आप देख सकते हो। यहाँ पर उसके लिए बहुत सारा टाइम जाएगा और वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं यहाँ पर इसको फटाफट से कंप्लीट कर देता हूँ और आपको बाद में बताता हूँ कि हमने स्किन रिप्लेसमेंट कर दिया है। यहाँ पर ये photo हमारा रिटच हो गया है। अब यहाँ पर इसका color grading हम करते हैं। color grading करने के लिए हमको यहाँ पर सबसे पहले तो फिल्टर में चले जाना है और कैमरा रो फिल्टर में जाना है।
अगर आप Lightroom use कर रहे होगे तो यहाँ पर बिल्कुल वैसा ही इसका photoshop का वर्जन है कैमरा रॉ फिल्टर का। तो इसके लिए अगर आपको Lightroom में भी करना हो तो आप कर सकते हो, या तो फिर यहाँ पर भी करना हो तो कर सकते हो। यहाँ पर मैं कैमरा रॉ फिल्टर का यूज करना है। यहाँ पर हमारे photo में सबसे पहले तो हमको हाईलाइट थोड़ी कम कर देनी है और शेडोज थोड़े बढ़ा देने हैं। मतलब कि ये जो हमारे photo में जो ब्लैक एरिया है वो थोड़ा वाइट हो जाएगा और जो ओवर वाइट एरिया है वो थोड़ा ब्लैक हो जाएगा, मतलब कि हमारा photo थोड़ा मैनेज हो जाएगा। अब यहाँ पर इसकी जो वाइटनेस है वो हम थोड़ी कम कर देते हैं और यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट है वो थोड़ा बढ़ा देते हैं। यहाँ पर हम photo की क्लियरिटी भी थोड़ी बढ़ा देंगे। अब यहाँ पर हमको कलर मिक्स में जाना है। कलर मिक्स यहाँ पर सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर हमारी जो स्किन है उसको हम थोड़ा ग्लो कर सकते हैं, जो हमारे होठों का कलर है वो थोड़ा change कर सकते हैं, जो पीछे स्काई का कलर है वो बहुत ब्लू ब्लू हो रहा है तो उसको भी थोड़ा कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखते रहिए कि मैं कैसे कलर ग्रेडिंग करता हूँ। तो मैं यहाँ पर अभी कुछ बोलने नहीं वाला हूँ, यहाँ पर थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड में आपको बता दूंगा। और यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर photo के लिए कलर ग्रेडिंग बता रहा हूँ। आपके पास अगर आपका कोई photo हो तो उसमें कलर ग्रेडिंग थोड़ा अलग होगा, वो आपको अपने हिसाब से देखना है इस photo को देखने के बाद। तो यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो पहले का photo है वो हमारा कुछ ऐसा दिख रहा था और कलर ग्रेडिंग करने के बाद हमारा photo है वो कुछ ऐसा दिख रहा है। आपको डिफरेंस पता चल ही गया होगा कि हमने कैसे photo रिटच किया है, कलर ग्रेडिंग किया है। अब यहाँ पर इसमें हम थोड़ा विग्नेट यूज करेंगे, मतलब इसमें जो आजू बाजू है वो थोड़ा ब्लैक कलर आ जाएगा, उससे हमारा जो पर्टिकुलर photo है सेंटर का उसमें थोड़ा फोकस ज्यादा बढ़ेगा। अब यहाँ पर हम डिटेल्स में जाएंगे। डिटेल्स में हमको शार्पनिंग और नॉइस रिडक्शन मिलेगा। यहाँ पर हमको थोड़े photo को शार्प भी कर देना है तो हमारा photo थोड़ा क्लियर दिखेगा। अब नॉइस और नॉइस रिडक्शन में भी हमको थोड़ा बढ़ा देना है। नॉइस रिडक्शन क्या होता है वो मैं आपको बेसिकली समझा देता हूँ। अगर आप अपने photo को जूम करोगे तो आपको उसमें थोड़े छोटे छोटे डॉट्स दिखेंगे जो हमारे photo की इफेक्ट को खराब करते हैं, उसको नॉइस ग्रेन कुछ भी कह सकते हो आप।
तो वो निकालने के लिए हमको यहाँ पर थोड़ा नॉइस रिडक्शन यूज करना है ताकि हमारा photo है वो थोड़ा स्मूथ हो जाए। तो यहाँ पर हमारा कलर ग्रेडिंग हो गया है। अब यहाँ पर मैं आपको इसका बिफोर आफ्टर एक बार बता देता हूँ। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर ये जो photo है वो बिफोर है, अब यहाँ पर ये जो कलर ग्रेडिंग के बाद photo आता है वो आफ्टर है। तो कुछ इस तरीके से हमने यहाँ पर कलर ग्रेडिंग कर लिया है। अब यहाँ पर हमको इस photo को थोड़ा रियलिस्टिक बनाना है, मतलब कि हम अगर आप सोचे तो यहाँ पर हम लाइव में photo शूट करते हैं तो हमारा एक मॉडल आगे होता है और एक मॉडल पीछे होता है। तो यहाँ पर आगे के मॉडल पर हम फोकस करते हैं तो वो थोड़ा क्लियर होता है और पीछे का जो मॉडल होता है वो थोड़ा ब्लर हो जाता है। तो वो कैसे करे वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर हमारा मेन मॉडल ये है और यहाँ पर ये पीछे का मॉडल है वो थोड़ा ब्लर होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले फिर से मैं एक बार इसका डुप्लीकेट लेयर बना देता हूँ और यहाँ पर मैं फिल्टर में जाता हूँ। फिल्टर में जाने के बाद हमको यहाँ पर ब्लर गैलरी नाम का एक ऑप्शन दिखेगा, उसमें यहाँ पर आपको फील्ड ब्लर यूज करना है। फील्ड ब्लर यूज करने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ी अमाउंट कम ज्यादा कर देनी है आपके photo के हिसाब से। यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर जैसे ही मैं यहाँ पर ज्यादा करता हूँ हमारा ब्लर थोड़ा ज्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर मैं उसको ओके कर देता हूँ। अब यहाँ पर हमको फिर से मास्किंग यूज करना है क्योंकि यहाँ पर ये जो ब्लर इफेक्ट है वो हमारे पूरे photo में आ गया है। सिर्फ हमको पीछे के मॉडल पर ही हमको ब्लर इफेक्ट चाहिए और background में ही ब्लर इफेक्ट चाहिए। तो हमारा जो आगे का मॉडल है वो तो हमको क्लियर का क्लियर ही रखना है। तो उसके लिए हमको फिर से मास्किंग करना होगा। तो यहाँ पर हमारा ये जो एक लेयर है वो ब्लर वाला लेयर है और उसके नीचे का जो लेयर है वो क्लियर वाला लेयर है। तो यहाँ पर ब्लर वाले लेयर पर मैं मास्किंग यूज करता हूँ। मास्किंग यूज करने के बाद हमको यहाँ पर ब्रश लेना है और मास्किंग को अप्लाई करना है। अब यहाँ पर जिस पार्ट पर मुझे ब्लर नहीं चाहिए वो हमें यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमारा आगे का मॉडल क्लियर हो गया है और पीछे का जो मॉडल है वो अभी भी ब्लर है और थोड़ी रियलिस्टिक इफेक्ट हमको दे रहा है। तो मैं एक बार बिफोर आफ्टर बता देता हूँ। तो यहाँ पर हमारा ब्लर बिना का ये जो photo है और यहाँ पर ये जो photo है वो ब्लर वाले का है, मतलब कि वो ब्लर हो गया है और रियलिस्टिक इफेक्ट आपको दे रहा है। अब यहाँ पर इसमें मैं एक लेंस फ्लेयर नाम का जो इफेक्ट होता है वो यूज करता हूँ। तो यहाँ पर फिर से हमको हमारे सारे जो लेयर है वो कंबाइन कर लेना है। वो कैसे करते हैं मैंने आपको आगे बताया था। तो उसके लिए आपको कंट्रोल अल्टर शिफ्ट ई दबा देना है। तो यहाँ पर हमारे जो सारे लेयर है वो कंबाइन होकर एक नया लेयर बन जाएगा। तो यहाँ पर हमें एक रेंडर में जाना है और उसके बाद हमको यहाँ पर लेंस फ्लेयर नाम का एक ऑप्शन दिखेगा। तो उसकी मदद से हम यहाँ पर लेंस फ्लेयर ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से लेंस फ्लेयर ऐड कर देता हूँ और उसका जो ब्राइटनेस है वो थोड़ा कम कर देता हूँ ताकि हमारे जो आगे का मॉडल है वो थोड़ा ज़्यादा ब्राइट ना हो जाए।
तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने लेंस फ्लेयर भी ऐड कर दिया है। तो कुछ यही पोस्ट थी हमारी instagram की, आपने देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको पूरे photo का एक बार बिफोर आफ्टर कर कर बता देता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर ये जो है हमारा पहले का photo है वो डबल रोल वाला था वो, और यहाँ पर retouch, colour grading, lens flare, blur वो सब होने के बाद कुछ इस तरीके से हमको photo मिलता है जो आप देख सकते हो। तो कुछ यही वो photo एडिटिंग थी जो हमने सिंपली तरीके से करी थी और instagram पर अपलोड की थी, और आप लोगों ने उसकी रिक्वायरमेंट डाली थी कि इसका ट्यूटोरियल रिवील करो, तो वो मैंने आपको बता दिया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक कर सकते हो, नहीं पसंद आया है और क्या खराबी है हमारे वीडियो में तो आप कमेंट भी कर सकते हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम उनका ध्यान रखेंगे। और चैनल पर पहली बार हो तो यहाँ पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।